सो हेलो दोस्तों, welcome to my new vlog. तो आज मैं आपको Review देने जा रहा हूँ अपने power window का। तो इसकी प्राइसिंग और क्या इसमें, क्योंकि एक आधा इसमें फंक्शन भी है, वो भी आपको बताना चाहूँगा मैं कि क्या है। क्योंकि जो नॉर्मल हमारे कंपनी से आती हैं लग के पावर विंडोज़, उनका सिस्टम थोड़ा दूसरा होता है। और जो इसमें मैंने लगाई है, क्योंकि आफ्टर मार्केट है, तो आफ्टर मार्केट में आ, थोड़ा सा एक आधा चेंज है इसमें। तो वो चीज़ तो नहीं दिखा सकूँगा क्योंकि वो खिड़की के अंदर लगी हुई है रिले। तो बाकी आपको करके दिखा दूंगा मैं फंक्शन की कैसे वो वर्क करता है। तो चलिए दिखाता हूँ आपको। तो ये तो आपको पता ही होगा, ठीक है। ये हैं इसके स्विचेस। ये मैंने फोर डोर ही लगवाई थी, अब टू डोर तो क्या करता लगवा के, ठीक है नहीं। पीछे भी वैसे तो मेरे तो बैठता नहीं है कोई, बट फिर भी मैंने फोर डोर ही करवाई। इनका तो आपको पता ही है, लेफ़्ट राइट आगे ये पीछे वाले, ये आगे वाले दो, आ, ये वाला ड्राइवर साइड, ये कंडक्टर साइड, लेफ़्ट साइड, दो पीछे के। और ये वाला स्विच भी आपको पता ही है कि आ, उसके लिए होता है कंट्रोल करने के लिए कि जैसे बच्चे हो जाएं या कुछ हो, कई बार कोई होते हैं ना, कई बड़े भी होते हैं बार बार, तो उसके लिए आपको पता ही होएगा। अब power window तो ऐसे सब गाड़ियों में ही आती है। तो जो इसमें है ये आरडी की है। आ, पहले तो मैं सोच रहा था कि ऑनलाइन ले लूँ, बट फिर ऑनलाइन लेके अब बाद में बंदा कहाँ ढूंढता मैं लगवाने के लिए उसको, तो फिर इसलिए मैंने ये नीचे ही पंजाब में ही लगवाई थी और फोर डोर ही लगवा के मुझे फ़ायदा लगा। ये टू डोर थी कोई, मतलब ये लेबर इंक्लूड नहीं है आपको। विदाउट लेबर का price अभी बता रहा हूँ, फिर विद लेबर जो मुझे यहाँ पड़ी उसका भी बता दूंगा। विदाउट लेबर खाली जो दो स्विच होते हैं, मतलब टू डोर में आती है, वो पड़ती है कोई seven seven thousand seven hundred seventy five hundred, या तो सेवन थाउजेंड की पड़ेगी या सेवेंटी फाइव हंड्रेड की पड़ेगी। वैसे सेवेंटी फाइव हंड्रेड की है आर डी की, ठीक है जी, टू डोर। बाकी ये जो फोर डोर है ये है ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड, मतलब खाली जो ये स्विचेस वगैरह जो मतलब आता है इसमें, अभी इसमें लेबर इंक्लूड नहीं है, ठीक है जी।
तो बाकी जो इसमें मैंने ऑटो रिले लगा रखी है, तो आपके जैसे आपके पास भी गाड़ी होएगी, power window होएगी, ठीक है, उसमें आप स्विच दबाते होंगे तो जितना जितना आप स्विच दबाते होंगे उतनी वो गाड़ी आपकी शीशा आपका खुलता है। पर इसमें क्या है, इसमें ऑटो वाला है, वो जो रिले लगती है ना उसके आ, दो यूज़ होते हैं। एक यूज़ तो मैं अभी बता देता हूँ आपको अंदर बैठ के, फिर एक जो यूज़ है उसका वो आपको बाहर से दिखाऊंगा। अब देखिए ये है मेरी साइड वाला, ठीक है, इसको मैंने दबाया, ठीक है। अब आपने देखा होगा मैंने दबाया और मैंने छोड़ा नहीं इसको, इसको मैंने फिर रोका। तो क्या है, ये मिरर है, ठीक है, और ये स्विच है। अब अगर जब मैं इसको एक बार ऐसे करूँगा, ये ऑटो है, ठीक है, ऑटो है, ये अपने आप चढ़ गया। आप देखिए मैं सिर्फ ना एक बार स्विच दबाऊंगा, ये एक बार दबा दिया और ये उतर गया पूरा मिरर नीचे। ये है जो इसमें ऑटोमेटिक या ऑटो वाला जो आप बोलते हैं सिस्टम, वो चाहे ऑटोमेटिक बोलिए या ऑटो वाला बोलिए, ये चारों खिड़कियों में है ऐसा। अब ये है ना, एक बार दबाऊंगा, ये देखिए, ये मैंने एक ही, और चाहे आप इसको यहाँ से भी दबाइए, ठीक है, यहाँ से भी दबाएंगे ना आप इसको, तो ये एक ही, अच्छा मैंने पहले से स्विच ऑफ कर दिया है, तो ये एक ही बार में ऑटो अपने आप ऊपर चले जाएगा। बस इसमें प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम नहीं मीन्स इसमें वो, अगर जब आपने जैसे बीच में रोकना है तो इसको फिर ऐसे करके जितने पे आपने रोकना है इसको दोबारा स्विच को दबाना पड़ता है ऐसे टक करके, तो आपका उतने पे ही जितने भी आप उस पे रोकना चाहते हैं इसको, तो वो ये रुक जाता है। और इसकी मैंने आपको विदाउट लेबर तो मैंने आपको बता दिया twelve thousand five hundred four door. और इसमें फिर क्योंकि मैंने वो रिले लगा हुआ है, ठीक है जी, क्योंकि वो लगा के मुझे ठीक लगा, उसको लगा के मुझे फ़ायदा लगा। क्या फ़ायदा लगा, अब पहले तो मैं आपको ये शीशा खोल देता हूँ, ठीक है, क्योंकि परे का तो आपको दिखेगा नहीं, और ये बैक का मैं फुल खोल दिया मैंने, ठीक है। अब मान लीजिए कि आप भूल जाते हैं, हो जाता है ना जैसे मैनुअल में भी, या कई बार हो जाता है बंदा शीशा ना चढ़ाना भूल जाता है। दो मिनट ज़रा बुलेट की आवाज़ आ रही है किसी की, तो जैसे कि मान लीजिए भूल गया बंदा कि हाँ भैया मैंने शीशा चढ़ाया कि नहीं, तो फंक्शन है जैसे ही आप लॉक का बटन दबाएंगे, अब ये देखिए, अब मैं लॉक का बटन दबाऊंगा, ये देखिए फ्रंट वाला, और ये देखिए मतलब चारों है। ये तो मैंने इसलिए आपको इस साइड के बताए क्योंकि अब दिखेंगे इस साइड के ना। ये है कि इसमें आपका ये फंक्शन भी है, तो ये मुझे बहुत पसंद आया। इस फंक्शन का बहुत यूज़ है क्योंकि मैं खुद बहुत बार भूल जाता हूँ इसको, शीशे को ना बंद करना, तो इस चीज़ का मेरे को बहुत यूज़फुल लगी है। तो इसके लिए आपको होता ही है, अगर जो कोई अच्छा होएगा इलेक्ट्रिशियन, मतलब जो इंस्टॉल करते हैं इनको, तो वो आपको खुद बता देगा। तो इसीलिए ही मैंने ये वाला चूज़ किया, बिकॉज आ, इसमें दो आते हैं ब्रांड अभी तक फ़िलहाल जो आफ्टर मार्केट है वो। और अगर जो आप मारुति है, जैसे मेरे पास तो मारुति है, आप मारुति का ही लगवाते हैं ये, तो इसमें ये फंक्शन नहीं आएगा। और ऑटो रिले वगैरह भी जो है ना, ये कंपनी वाले नहीं लगवाते, इनका कुछ दूसरा ही सिस्टम होता है कंपनी वालों का। तो इसमें जो ये सिस्टम है तो ये मुझे बहुत पसंद है मेरे को ये, कि हाँ भाई चारों मिरर्स अपने आप। और बाकी इसमें ना ऐसी कोई वो नहीं है, देखिए अब मैंने इतना खोलना है, ठीक है, इतना खोलना है, या जितना भी मैं अगर जे तो मैं इसको हल्का प्रेस करूँगा, ठीक है, तो ये ऑटो में जाएगा। अगर जब मैं थोड़ा इसको ज़्यादा प्रेस करूँगा ना तो ये थोड़ा थोड़ा करके ही खुलेगा। ऐसा नहीं है कि ये मैं जितनी बार इसको दबाऊँगा तो ये पूरा ऑटो ही खुलेगा। आपका वो वाला सिस्टम भी है इसमें जो कंपनी से जैसे आता है, जैसा मेरी दूसरी गाड़ी में भी है कि थोड़ा दबाऊँगा तो थोड़ा ही खुलेगा। और क्योंकि इसमें ना स्विच में है ऐसा एक टक करके इसमें वो आती है आवाज़, तो अगर जे आप उसको करेंगे तो ही ऑटो चलेगा आपका, वरना ऑटो नहीं चलेगा। वो जो दूसरा आपका चलता है सिस्टम वो ही चलेगा। और रिले वगैरह लगाने का यही फ़ायदा है, जो ये ऑटो जब आप लॉक गाड़ी लॉक कर रहे हैं तो ऑटोमेटिक आपके शीशे बंद हो जा रहे हैं, तो यही फ़ायदा है। और बाकी जो प्राइसिंग आई प्राइसिंग आई मैंने आपको बता दिया ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड की खाली मेरे को ये पड़ी है मशीनरी और आप ये बोल लीजिए बटन वगैरह। और लगाने के मेरे से भैया ने लिए थे फिफ्टीन हंड्रेड के करीब। और रिले भी कुछ इसी के ही करीब आती है, हज़ार के रुपये कुछ ऐसे ही के करीब आती है। तो अब देख लीजिए कुल मिला के मतलब आपका चौदह साढ़े चौदह या लास्ट पंद्रह हज़ार में फुल आपका ये। और ये चीज़ भी अच्छी है, इसमें नो डाउट ऐसा नहीं है कि आपको ये काम नहीं आएगी चीज़, ये आपके काम आएगी चीज़, ठीक है। एक तो ये है अगर आप भूल जाते हैं शीशा चढ़ाना तो आप गाड़ी जब भी लॉक करेंगे ये ऑटोमेटिक फोल्ड हो जाएगा, ठीक है। और आपने इसको अगर जो ऑटो में चलाना है ऑटो में भी चला सकते हैं, और अगर जो आपने इसको थोड़ा जैसे दूसरी गाड़ियों में आता है तो ये वैसे भी चल पड़ता है। बस इसमें जो प्रेस करना है आपने वो है, हल्का करेंगे तो वो ऑटो में ही चलेगा, जब थोड़ा उससे करेंगे ज़ोर से दबाएंगे तो ये जैसे मैनुअल टाइप होता है कि जैसे हम दूसरी गाड़ियों में, तो वैसे चलेगा। तो बाकी इसमें और कुछ नहीं था। जो टाइम है, टाइम ज़रूर इसमें लगता है इंस्टॉल करने के लिए, बिकॉज़ आपकी जो पहले वाली वो होती हैं इसमें लगी हुई जो भी स्पोर्ट्स वगैरह होती हैं शीशे की, वो नहीं लगती इसमें। तो आपको होता है दूसरी आएंगी जो ऑटोमेटिक अपना चलेंगी वो, तो उनको आप संभाल के रख लीजिए। कभी आपका कुछ वैसे तो होता नहीं है, इसकी वारंटी भी होती है साल की, दो साल की वारंटी होती है। बाकी वैसे आपको ये स्विच मिल भी जाते हैं, ऐसा भी नहीं है जी। अब क्या होता है कि आफ्टर मार्केट चीज़ है तो कह तो नहीं सकते आप, ठीक है। आफ्टर मार्केट जो भी चीज़ आती है वो लोग गारंटी वारंटी तो ज़रूर देते हैं। चलो गारंटी तो नहीं आती अब किसी भी चीज़ की, वारंटी आती है तो वारंटी देते तो हैं, बट आपको पता ही है उसके बावजूद भी पैसा लग जाता है इंसान का। तो बाकी ऐसी टेंशन नहीं है इसमें, ऐसी प्रॉब्लम आती नहीं है। अगर जे बंदा, जैसे मैंने आपको बताया ना, अगर जे ठीक होगा, एक्सपीरियंस होगा लगाने वाला, तो वो बड़े इजीली, मेरे भी बहुत इजीली इंस्टॉल कर दी थी, कोई ऐसी वो नहीं थी प्रॉब्लम कि हाँ भाई टाइम लग रहा है, पता नहीं चल रहा है। बाकी आपको होता है मेन पावर तो इसको भी बैटरी से ही आती है, ठीक है। अब जैसे मैं खड़े खड़े इसको कर रहा हूँ तो बैटरी से ही आ रहा है। तो ये कुछ होता है, कुछ चीज़ों के अगर जो एडवांटेज है ना तो डिसएडवांटेज चीज़ तो है ही है यार, ठीक है। बाकी ऐसा है शौक, शौक से बड़ी कोई चीज़ नहीं है जहाँ तक मैं अभी अब मानता हूँ। और ना ही मेरे को, जैसे मेरे फादर हैं, उन्होंने कभी ना मुझे इन चीज़ों के लिए मना नहीं किया, क्योंकि उनको पता शौक है यार, इंसान ने एक ही बार जन्म लेना है और जो भी है, तो शौक़ ज़रूर पूरा करना चाहिए, ये तो मैं भी कहता हूँ। इसका तो कोई चलान नहीं है, ठीक है, ये तो आपकी अपनी वो है। अब जैसे मैंने आपको लाइटों का Review दिया था पिछले उसमें, तो उसमें फिर वो चीज़ क्योंकि आपको परेशानी में डाल सकती है, तो इसका ऐसा कुछ नहीं है। आर डी की आती है और एक ट्रैक्सॉन की आती है, दो आती है, तो उन दोनों में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं। रेट दोनों का सेम ही रहेगा, दोनों कंपनियों में सेम ही रेट है, कोई ऐसी वो नहीं है कि ये सस्ती है, ये दस की है या वो बारह की है। हाँ, किसी अगर जे तो आप, आप ऑनलाइन लेंगे, वैसे बाहर भी जो ये वाली है ना, इनका जो रेट वेबसाइट पे है ना, वही रेट आपको यहाँ मिलेगा इसमें, चाहे आप बाहर कहीं शॉप पे भी जाएंगे ना लेने, क्योंकि बहुतों ने है इनकी एजेंसीज ली हुई, तो वो ही रेट आपको मिलेगा। बस ये है लगाने की जो लेबर है वो अलग-अलग हो सकती है, डिफ़र कर सकती है, बाकी और कोई चीज़ नहीं। बाकी आप रेट में ऐसे सिटीज़ में फ़र्क नहीं हो सकता, सिर्फ फ़र्क होगा लेबर का। और जो वो इसमें लगाते हैं ना, जो मैं आपको बता रहा था, कटआउट टाइप होता है, वो उसका price वेरी कर सकता है, क्योंकि कई लोग ऐसा होता है देसी का अलग होता है, ठीक है, जो जेन्युइन होती है उसका अलग होता है। तो बस यही फ़र्क आता है, बाकी कोई फ़र्क नहीं आता है। और बाकी आप अब देखिए मैं भी यूज़ कर रहा हूँ, बस हाँ ये ज़रूर है मुझे जो शीशों की अलाइनमेंट ही होती है इनकी, वो ज़रूर मेरे को करवानी पड़ेगी, क्योंकि जो जिस पे शीशा टिकता है ना, नीचे रेल होती है वो उनकी सेटिंग नहीं हुई हुई है, क्योंकि वो उस टाइम हमने भी इतना ध्यान नहीं दिया जब वो भैया जहाँ हमने पंजाब में करवाई ना, तो वो भी क्योंकि ना उनका बहुत फास्ट काम होता है, बहुत जल्दी जल्दी करते हैं, तो उसमें थोड़ा हो गया था। तो ये तो चलिए छोटी सी वो है, ये तो मैं किसी भी यहाँ लोकल चले जाऊँगा ना, वो कर देंगे, डेंटर वगैरह ही करते हैं, वो मैं करवा के वो भी मैं दिखा दूंगा आपको अंदर इसमें कैसी मशीनरी होती है। तो बाकी बस और मेरे को अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल ठीक है। तो क्योंकि मैं तो खुद बार बार इसको खोलता हूँ, बंद करता हूँ, होता ही है मौसम के हिसाब से, ठीक है, कभी हवा चाहिए होती है, कभी नहीं चाहिए, तो बिल्कुल ठीक वर्किंग कर रहा है ये। और price मैंने आपको विद लेबर और विदाउट लेबर भी बता दिया कि विदाउट लेबर, लेबर 12,500, और अगर जे आप लेबर के समेत और एक वो जो पार्ट लगता है ऑटो वो वाला तो फोर्टीन फाइव हंड्रेड या फिफ्टीन थाउजेंड के करीब ऐसे ऐसे पड़ेगा, क्योंकि थोड़ा आपके वहाँ पर वो चार्जेस का वो डिफ़र कर सकता है। आपको फोर्टीन थाउजेंड में भी लग सकती है, ठीक है। हमारे को जैसे फोर्टी फोर्टीन फाइव में लगी तो पाँच सौ हज़ार का इतने का फ़र्क आता रहता है। देखिए इसमें ऑटोमोबाइल में ये है, मार्केट में होता ही रहता है, तो ये फ़र्क ज़रूर पड़ सकता है। वो आप पहले ही कंफर्म कर लीजिए, नहीं तो वेबसाइट से ले लीजिए। और जो अगर आप किसी को जानते हैं अपने लोकल मैकेनिक को, वहाँ जाके उससे पहले बात कर लीजिए, मंगवा लीजिए और इंस्टॉल करवा लीजिए। तो ऐसा है, ये पूरी फोर डोर्स में लगी है, मैं ये पीछे के हैं, ये आगे का है। अब मेरे को ना एक तो खुद भी धूप में नहीं दिख रहा है, ठीक है। यहाँ पूरा मेन फंक्शन यहाँ है, तो ठीक है। अब जो मैंने आपको बताना था अपने रिव्यू, वो मैं आपको बता चुका हूँ। बाकी चीज़ें अच्छी है तो इसको आप ट्राई कर सकते हैं, तो करिएगा। बाकी अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, क्योंकि फिर वीडियो भी लंबी हो जाएगी, आप लोग देखते भी नहीं हैं, तो इसलिए फिर अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं किसी और चीज़ के साथ। ठीक है, फिर बाय बाय।